हेलो थ्री एन फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया होंगे और आप सभी लोगों को बढ़िया होना भी चाहिए। तो देखो ये जो एपिसोड है ये होने वाला है btth supreme realm का, क्योंकि तुम लोगों को इस एपिसोड का काफ़ी दिनों से वेट रहा होगा। तो आओ देखेंगे इस एपिसोड में क्या होने वाला है, लेकिन उससे पहले तुम लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, comment करो, जो जो नहीं किया है वो सब कुछ करो, क्योंकि करना पड़ता है, ये जरूरी होता है। आई होप कि तुम लोगों ने ये सब कर दिया होगा। तो फॉर्मेलिटी छोड़ो और आ जाते हैं सीधा पिछले एपिसोड पे। सुप्रीम रियलम को जो पिछला एपिसोड था वहां हम लोगों ने देखा था कि जो तीन तू ब्रदर थे, क्योंकि जो जूलिंग था उसकी तो लंका लगा दी थी, बीस्ट की भी लंका लगा दी थी, ताइक्सू आर्मी को तो मार रहे होते हैं एशियन वर्ल्ड से आए हुए जो ये पचास हजार गॉड वाटर लेवल के लोग थे। अब जो बचे थे तीन तू ब्रदर, इनकी तू तू मैं मैं सुनकर इनकी जो हालत की जाती है ना वो अत्थू अत्थू बराबर होती है। हालांकि इन्हें लास्ट में पहले मारा जाता है तुया को, तुया को मारते हुए तू सैन का फटकर फ्लावर पॉट हो जाता है और गुस्से में वो आता है कि कैसे मार दिया मेरे भाई को, माँ की आंख कर दूंगा। तो तू सैन उड़ी में आता है, तू सैन उड़ी में जितनी स्पीड से आया था उतनी स्पीड से मार दिया जाता है। अब तूया और तू सैन को मारा हुआ देखकर तू यान को गुस्सा आ जाता है कि मेरे दो भाई मार दिए कुत्ते, तेरा खून चूस जाऊंगा। जो देखे जान कहता है आना साले आजा। और जैसे ही तू यान आता है, जो यान उसके सामने आकर दे घमासान मुक्का लात मुक्का लात दे मुक्का पे मुक्का लात, बुरी तरीके से उसे कचर के मारता है। हालांकि उससे पहले कि तू यान को यान खत्म कर पाता, ताइक्सू का जो बैकअप रेनफोर्समेंट था यानी कि बैकअप आर्मी थी वो पहुंच चुकी होती है। जो देखकर तुयान के दिल में तसल्ली आती है और उसे लगता है कि अब जो यान की लंका लगने वाली है। और वो जान से बोलता भी यही है कि देख बेड़े, मैं तो मर जाऊंगा लेकिन जिंदा तो तू भी नहीं बचने वाला। जो देखा जान कहता वो तो मैं देख लूंगा, लेकिन तू अभी मर, यमराज तेरे लिए करैया सजा के बैठा हुआ है। और इसके बाद तू यान की डेथ होती है, आर्मी पहुंचती है और एपिसोड वहीं एंड होता है। तो अब देखते हैं इस एपिसोड में क्या होने वाला है। क्या वास्तव में जो यान को ये रेनफोर्समेंट आर्मी मार देगी या फिर जॉन इस रेनफोर्समेंट आर्मी की भी फोर्स को खत्म कर देगा मैन फोर्स लगा के, अब, अब, मतलब अपनी फोर्स लगा के। देखो मतलब अपनी मैन फोर्स मतलब था अपनी पावर लगा के और अपनी आर्मी की। लेकिन बहन के घोड़ों ने सालों ने इस, कम, इस, इस नाम की कंपनी बना रखी है, वो भी गंदे काम की। मतलब काम तो गंदा नहीं है, काम तो अच्छा ही है यार, पॉपुलेशन कम करने के लिए है, लेकिन बहन भर फिर भी बढ़ती जा रही है। देखो जो भी हो यूज़ करो यार, ठीक है, तुम्हारे यूज़ के लिए है, जनसंख्या कम करो यार, ऐसा ना बढ़ाओ। रिसोर्सेस लिमिटेड हैं तो लिमिटेड लोगों को रखो, बारह बच्चों से ज़्यादा बच्चे पैदा मत करना, मात्र बारह। अब क्रिकेट टीम होनी चाहिए अपनी इंडिविजुअल क्रिकेट टीम। पता चला लड़का गांव के लोगों के साथ खेलने के लिए जा रहा है तो अपनी खुद की ही क्रिकेट टीम है, छह लोग सामने में, छह सामने वाले में।
और एम्पायरिंग के लिए तुम हो ही, तो बस बारह लौंडों से ज़्यादा नहीं। आ जाते हैं अब एपिसोड पे। और अगर तुम लोग को लग रहा है ना कि मैं कोई गलत सजेशन दे रहा हूँ, सालो अगर गांव में किसी से लड़ाई हो गई ना, लौंडे ढूंढे नहीं मिलेंगे, खुद के बारह होंगे तो पहुंच जाएंगे साले की तेरहवीं करने, ठीक है, समझा करो मेरी बात। आ जाते हैं एपिसोड पे। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग के अंदर हमें आसमान में एक रेड लाइट दिखाई देती है। यह जो रेड लाइट एरिया होता है, मैं कुछ नहीं बोल रहा बहन का घोड़ा राइटर, यह जो रेड लाइट एरिया होता है यह पूरे ही होंगमैंग स्टार को कवर कर रहा होता है। और यह पिछली दिखाई गई टेक्निक की तरह ही था, क्योंकि उन्होंने पहले ये पूरा का पूरा स्पेस सील किया था, जैसे उन्हें पूरा यकीन हो कि वो ये बैटल जीतने वाले हैं और इनमें से किसी को भागने नहीं देना चाहते। लेकिन ये जो कॉन्फिडेंस था इन बहन के घोड़ों को सेनेक्सी के, लेकिन ये जो कॉन्फिडेंस था वो इन बहन के घोड़ों को सेनेक्सी के छोटे मोटे टुच्चे पुच्चे स्टार्स को डिस्ट्रॉय करने के बाद आया था। और इन्हें लग रहा था हम तो पप्पा हैं, इस दुनिया के पापा, हम किसी को भी पेल सकते हैं। जिसके बाद देखते ही देखते काफी सारे ताइक्सू वाइड बीस्ट आसमान में अपीयर होते हैं और ओपन होते हैं, जिनसे काफी हाई क्वांटिटी में ताइक्सू सोल्जर निकलने लगते हैं। और ये जो ताइक्सू सोल्जर थे लाखों की क्वांटिटी पे होते हैं। दूसरी तरफ ये लाखों की लाखों सोल्जर इतनी ज्यादा क्वांटिटी में होते हैं कि पचास हजार इमॉर्टल गॉड इनके बीच डूबे हुए लग रहे होते हैं। साथ ही अपनी फॉरबिडन मार्शल आर्ट का यूज करते हुए बड़ी संख्या में जो ताइक्सू वॉरियर होते हैं काफी अच्छी स्ट्रेंथ और टैलेंट दिखा रहे होते हैं। लेकिन बहन के घोड़े अभी भी वीक ही थे। अब चींटी चाहे कितनी भी ज्यादा टैलेंटेड होकर कुंफू सीखा है, वो हाथी से तो क्या ही लड़ेगी। वही सेम चीज यहाँ पे भी है। ताइक्सू वॉरियर ने चींटी को लोहे का आर्मर पहनाकर भेज दिया कि जाओ हाथी को मार के आओ। दूसरा क्वांटिटी में अचानक वृद्धि के बाद एशियंट मॉर्टल मॉन्स्टर वर्ल्ड से आए हुए जो पचास हजार इमॉर्टल गॉड होते हैं, उन्होंने पहली बार फाइट में थोड़ा सा प्रेशर महसूस किया था। लेकिन लकीली ताइक्सू के जो ज्यादातर पावरफुल लोग थे वो जो यान की तरफ गए हुए थे, इसलिए उन्हें केवल इन चींटियों से निपटना पड़ रहा था, जिनमें उनकी कोई तो खर्च हो रही थी। लेकिन जब तक वो थकते नहीं है कोई बड़ी बात नहीं थी, लेकिन अगर वो एक बार थक गए तो ऑब्वियसली फिर भले ही वो इमॉर्टल गॉड क्यों ना हो, उन्हें भी मार दिया जाएगा। दूसरा जो यूली तुरंत कहती, फादर तो अब हमें क्या करना चाहिए, हम इन्हें मारे या यहाँ से चलें? मुझे तो लगता है हमें इन सभी को मार देना चाहिए, इतना अच्छा मौका हमें दोबारा नहीं मिलेगा। ये जो यान की लौंडिया जो यान से बड़ी हरामी है। मतलब लोग ऐसी सिचुएशन को देखकर एक बार को सोचते हैं कि भाई सामने वाला बंदा इतना स्ट्रांग है, थोड़ा सा पीछे हट, इसको कोई मतलब नहीं कौन स्ट्रांग है कौन नहीं है। पप्पा तुम्हारे पास राइटर का आशीर्वाद है, मैं खुद राइटर हूँ, हमें कौन मार सकता है। जो यूली की आंखों में कोई डर नहीं होता, बल्कि उसकी बॉडी से जो ऑरा रिलीज हो रहा होता है वो एकदम क्या नहीं यानी प्लूटो का होता है। वो भला कैसे डर सकती थी? वो तो अपने हाथ में डेथ सिकल लिए हुए अभी भी उस डेथ सिकल की खूनी प्यास बुझाना चाहती थी, और उसे बुझाने के लिए वो ताइक्सू के और ज्यादा लोगों को मारना चाहती थी। जितने पावरफुल लोगों को वो मार सकती थी वो उन्हें खत्म करना चाहती है और उनकी जिंदा सोल को पकड़ लेना चाहती है। जो देखकर जॉन कहता है आप क्या चाहती है मेरी बेटी, क्या आप इनसे लड़ना चाहती हैं? जॉन अपनी बेटी की तरफ देखता है जॉन को पता था कि जो यूली काफी ज्यादा शांत तरीके से अभी भी काम कर रही थी। आखिरकार अंडरवर्ल्ड से अब तक वो जब तक जॉन के साथ थी उसने पूरी तरीके से ओबीडिएंट और एक ऑनेस्ट डॉटर का रोल अदा किया था और उसने जोयान के कहने से पहले कोई भी एक्शन या रिएक्शन नहीं दिया। वो जॉन की हर एक बात को फॉलो कर रही थी। तभी जो यूली कहती है, फादर मैं इन्हें मार डालना चाहती हूँ। आखिरकार इस टाइम के दौरान जब फादर चले गए थे तो इन ताइक्सू वॉरियर्स ने न जाने कितने लोगों को मारा। यहाँ तक कि मुझे अनगिनत डेड सोल और उनके रोने और पेन की आवाज अभी भी सुनाई देती है। इन्हें इसकी कीमत अपने खून से चुकानी ही होगी। हालांकि जोयान भी यही सेम चीज चाहता था, लेकिन अभी भी जोयान थोड़ा सा अपने कॉन्शियसनेस में होता है और रुक कर थॉटफुल तरीके से सोच रहा होता है, क्योंकि जॉन लड़का था, लड़की नहीं था। लड़कियों का होता है कर लेते हैं, लौंडों का होता है पहले देख लेते हैं फिर करते हैं। मुद्दा सीरियस वाला है। हालांकि मोस्ट ऑफ टाइम तो हम लोग भी कहते हैं कर लेते हैं, बाद में देखा जाएगा, लेकिन फिर भी आगे पीछे का अपन सोच के चलते हैं। लौंडियों का नहीं होता। अबे को, कोई लड़की देख रहा हो तो देखो मैं ऑफेंस नहीं कर रहा हूँ, मैं बता रहा हूँ तुम लोग को, तुम लोग दिमाग का यूज नहीं करती हो। वो बात अलग है कि है कि नहीं है, मैं उस मुद्दे पे नहीं जाऊंगा, क्योंकि करती तो तुम लोग सिर्फ लड़ाइयाँ हो, वो भी बेमतलब की बातों पे। यहाँ पे जॉन को पता था कि ताइक्सू एक काफी स्ट्रॉन्ग बैकअप लेकर आया था और क्योंकि जूलिन उनका ही हाइनेस था, ताइक्सू ऑब्वियसली उसकी डेथ को ज्यादा सीरियसली लेगा और इसीलिए उसने यहाँ पे जो बैकअप भेजा होगा वो काफी स्ट्रॉन्ग होगा और वो कंटिन्यू यहाँ पे बैकअप भेजता रहेगा। साथ ही हाइनेस जूलिन जो 3 स्टार गॉड इमॉर्टल लेवल पर था, उसे आखिरकार एक स्ट्रॉन्ग पर्सन होना चाहिए जो ताइक्सू को लीड कर रहा था। यहाँ तक कि एशियन डिवाइन रियलम में भी शायद उसने ही ताइक्सू की फाइट को लीड किया होगा। हालांकि अगर क्वीन बैटल हार जाती है तो प्रॉब्लम शायद इतनी बुरी नहीं होगी, लेकिन एक बार अगर ताइक्सू बॉयज द्वारा घेर कर उसे वास्तव में पकड़ लिया जाता है तो रिजल्ट काफी ज्यादा खतरनाक होंगे। और जॉन के दिमाग में भी तरह तरह के थॉट गूंज रहे होते हैं। लेकिन इस टाइम पे जॉन ने बाहुआंग रूलर को पकड़कर हाथ से थोड़ा सा बल लगाया होता है। जॉन यहाँ पे ऐसा लग रहा होता है कि फाइट करने के लिए तो तैयार था, लेकिन अभी की सिचुएशन को देखते हुए जॉन को प्लान बी को भी सोचने की जरूरत थी कि अगर सिचुएशन उसके हाथ से निकलती तो उसे क्या करना चाहिए, क्योंकि वो ताइक्सू के साथ जरा सा भी लापरवाह नहीं होना चाहता। क्योंकि अगर 50,000 इमॉर्टल गॉड्स के लिए नहीं होता जो उसके साथ थे, तो जॉन अपनी ताकत के साथ कभी भी ताइक्सू के इन लोगों के साथ फाइट नहीं कर पाता। जॉन तुरंत ही कहता है, डॉग आई, क्या तुम एक स्पीड अप फॉर्मेशन को क्रिएट कर सकते हो? और जॉन अपने हाथ को लहराते हुए डॉग आई को बुलाता है, जो देखकर डॉग आई तुरंत ही कहता, मामू यार क्या काम करा रहा है यार, मामू देख मैं 3 बार हो चुका है, फॉर्मेशन तोड़ी मैंने, फॉर्मेशन लगाई मैंने, अब ये तीसरी बार तू बुला रहा है मेरे को। अरे सोने दे यार, रंगीन रंगीन सपने देखने दे, मेरे पास भी एनर्जी नहीं होती है, एनर्जी गेन करने दे। जो देखकर जॉन एक चमचमाता हुआ थप्पड़ डॉग आई को बजा देता है। जो देखकर डॉग आई कहता है, मामू एक सेकंड, बस थोड़ा सा टाइम लगेगा, मैं अभी बनाता हूँ, बस मुझे कुछ टाइम दे दे मामू, इसमें काफी ज्यादा एनर्जी यूज होने वाली है। जो देखकर जॉन कहता है, तुरंत क्रिएट कर।
जान के बोलने के बाद ही डॉग आई के इंप्रेशन बदल जाते हैं। दोस्त अब जो यान भी यहाँ पे तुरंत ही डॉग आई को ऑर्डर देने के बाद सीधा ही ताइक्सू वॉरियर्स के ग्रुप के अंदर घुस गया होता है और अचानक ही थंडर स्ट्राइक की आवाजें और चीखने चिल्लाने की आवाजें आने लगती हैं। हाउथियान थंडर जो कि आर्मर्स को इग्नोर कर सकती थी, वाइट गॉड आर्मर के अंदर घुस रही होती है और वाइट गॉड आर्मर के अंदर जो बॉडी थी वो बिल्कुल नॉर्मल रुई के टुकड़े जैसी होती है जिसे आग लगा दी गई थी, जिससे हाउतियान थंडर के बहते ही बड़ी संख्या में ताइक्सू वॉरियर मारे जाने लगते हैं। इसके बावजूद भी जो क्वांटिटी अभी भी बहुत बड़ी थी और जुआन अभी रियल ताइक्सू वॉरियर्स के सामने जाने से पहले अनगिनत ताइक्सू वॉरियर्स को मार देना चाहता था ताकि बाकी लोगों के लिए यह मामला आसान हो सके। साथ ही क्योंकि इनकी बॉडी में लाइफ नहीं थी इसीलिए इन्हें जो पेन हो रहा होता वो तो हो ही नहीं रहा था। और ताइक्सू की तरह ये केवल बैटल में चारा थे जिन्हें वो फिर से पैदा कर सकता था और ये सभी सेनेक्सी के रिसोर्सेज द्वारा क्रिएट किए गए थे, सही लिए ताइक्सू वॉरियर्स को इनके मरने का कोई भी दुख नहीं होता कि आखिरकार यहाँ पे कितने लोग मारे गए। दूसरा बीच में ताइक्सू बीस्ट के ऊपर काफी सारी फिगर खड़ी हुई दिखाई देती हैं जो नीचे की हाथापाई को देख रही होती हैं और उन्हीं के सामने एक पर्सन खड़ा हुआ होता है जिसने काफी अच्छे आर्मर को पहन रखा होता है और अपनी पीठ के पीछे हाथ रखकर खड़ा हुआ होता है। आंखें एकदम शांत होती हैं और गहरी आवाज में बोलते हुए कहता है, होंग मैंग स्टार, क्या ये वही जगह नहीं है जहाँ पे तीन तू ब्रदर और ये हाइनेस जूलिंग थे? जो देखकर एक बंदा तुरंत ही कहता है, यो हाइनेस जूचाओ, वे सभी मार दिए गए हैं। और हमें पता चलता है कि ये जो पर्सन था जो इस बार ताइक्सू रेनफोर्समेंट को लीड कर रहा था, इसका नाम है यो हाइनेस जूचाओ। जो देखकर तुरंत ही कहता है, क्या क्या यो हाइनेस जूलिंग की डेथ हो गई है? जूलिंग को मेरे छोटे भाई होना चाहिए, हालांकि मुझे याद नहीं है कि उसकी माँ कौन है, लेकिन भूल जाओ, आखिरकार वे सभी रखेले हैं और उनसे पैदा हुए ये लौंडे जब तक मर जाते हैं इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन वे सभी गॉड इमॉर्टल लेवल पर हैं। आखिरकार सेनेक्सी के पास इतने सारे गॉड इमॉर्टल लेवल के वॉरियर्स कहाँ से आए? आखिरकार ये एशियन डिवाइन रियलम की पावर की तरह नहीं दिखते हैं। साथ ही इस बात के बारे में कहने की कोई जरूरत नहीं कि क्वीन को पकड़ लिया गया है, यानी कि एशियन डिवाइन रियलम तो बहुत पहले ही बिखर चुका था। जो देखकर एक बंदा तुरंत ही कहता है, उनकी आइडेंटिटी काफी ज्यादा अजीब है, हमें जो इन्फॉर्मेशन मिली है उसके अकॉर्डिंग हम अभी भी इसे कैलकुलेट नहीं कर सकते, केवल हमें इतना पता है कि वो जो पिकल पकड़े सिकल पकड़े हुए लड़की है वो लड़की अंडरवर्ल्ड के किंग की तरह दिखती है जिसका नाम जियो यूली है। जो सुनकर जू चोंग कहता है, जल्दी से इस बारे में जानकारी लाओ और इन लोगों को तुरंत ही घेरने की तैयारी करो। और इसके बाद जू चैंग की गंदी नजर जियो यूली की तरफ जाती है जो बेतहाशा डेथ सिकल का इस्तेमाल करते हुए एक एक अटैक में हजारों हजारों ताइक्सू वॉरियर्स को मौत के घाट उतार रही थी। जो देखकर जू चाओ तुरंत ही कहता है, क्या तुम जानते हो कि इसकी ताकत क्या है? जो देखकर बंदा कहता है, मैंने सुना है कि उसकी जो पावर वो गॉड इमॉर्टल लेवल का सेकेंड स्टेप है, लेकिन हम उसकी पावर को केवल लेवल के साथ डिफाइन नहीं कर सकते सर। योर हाइनेस, आखिरकार हमें पता चला है कि वो प्लूटो यानी कि क्यानिंग का रेइंकार्नेशन है, इसीलिए जो दिख रहा है वो सच नहीं है और जो सच है वो हमें पता नहीं है। यहाँ तक कि मैंने सुना है कि वो जो है वो जब अपनी पावर के एम्परर इमॉर्टल लेवल पर थी तब भी वो गॉड इमॉर्टल लेवल के वॉरियर्स को मार सकती थी, तो अब वो गॉड इमॉर्टल लेवल पर है। मुझे लगता है कि योहाइनेस आपको भी उसके सामने जाते हुए सावधान रहना चाहिए, वरना आपका भी पैजामा फाड़ दिया जाएगा और आपको बिना जमीन के गाड़ दिया जाएगा। जो देखकर योहानेस तुरंत ही कहता मुंह बंद रखो, अगर ये गॉड इमॉर्टल लेवल का सेकंड स्टेप है तो ये इतना भी मुश्किल नहीं। ऐसा लगता है मेरे लिए एक ट्रेनिंग का अच्छा मौका है, मैं इसके साथ थोड़ा सा ट्रेन कर सकता हूँ। साथ ही जूलिन के साथ फाइट में इसे थक जाना चाहिए। हम थोड़ा और इंतजार करेंगे ताकि ये अपनी और एनर्जी का यूज कर ले। इसके बाद इसे मारने में देर नहीं लगेगी। चू चाओ की चमकती हुई आंखें पूरी तरीके से जो यूली पर टिकी हुई होती है। दूसरे जो यूली अचानक इसे नोटिस करती है और उसकी नजर जू चाओ की तरफ अचानक से देख लेती है और दोनों की नजर एक दूसरे से मिलती है। तो जो यूली की आंखों में जू चाओ एक किलिंग इंटेंट ऑरा देख सकता था। ऐसा लग रहा था जो यूली केवल उसे घूर के ही मार देगी। साथ ही डेथ सिकल के चारों तरफ घिरे हुए ताइक्सो वॉरियर पल भर में दो टुकड़ों में काट दिए जाते हैं और जो यूली तुरंत ही उसे देखते हुए कहती है, मैं तुम्हारी आंखें नोच के अपने कुत्ते को खिला दूंगी। जो देखकर पीछे से आवाज आती है, भू भू भू। और जो यूली से बहुत ज्यादा दूर नहीं, कुछ ही दूरी पर पार्गेटरी डॉग होता है जो एकदम एक्साइटेड हो गया होता है कि मालकिन कुछ खाने को देने वाली हो का, ये का चीज है, ये हमको बहु भूख लगा हुआ है। ऐसा लग रहा होता है जैसे वो जियो यूली की तरफदारी करते हुए उससे तारीफ पाना चाहता था। तभी जो यूली कहती, फादर, उसकी एनर्जी में फ्लक्चुएशन को देखते हुए मुझे लगता है कि उसकी ताकत योहानेस जूलिन से थोड़ा ऊपर होनी चाहिए और उसे एक अच्छा पर्सन नहीं माना जाना चाहिए। लेकिन फादर, आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, जब तक मैं अपनी सील को ओपन करती हूँ उसे मारना मुश्किल नहीं होगा। और जो यूली एकदम सीरियस होती है, जो देखकर जॉन कहता है कोई जरूरत नहीं, हम उसे मारने के लिए और जितना ज्यादा पॉसिबल हो सके उसकी एनर्जी को खत्म करने के लिए एकजुट होकर काम करेंगे। आखिरकार हमें नहीं पता कि हमें फ्यूचर में कितनी ज्यादा फाइट का सामना करना पड़ेगा, तो तुम्हें अपनी पावर को सेव करके रखना चाहिए। जो यान की बात को देखकर जो यूली भी सीरियस होकर अपने सिर को हिला देती है, क्योंकि उसे पता था कि मामला इतना भी आसान नहीं जितना उसे लग रहा है। और वैसे भी यह मामला ताइक्सू का है जिसे वो हल्के में नहीं ले सकती। इतना कहने के बाद माहौल धीरे धीरे शांत हो गया होता है और वो अपने दिल के गुस्से को थोड़ी देर के लिए शांत करते हुए अपने सिकल से कहती है, चिंता मत कर बीड़ो, मैं तेरे को उसका खून जरूर पिलाएगी। साथ ही जो यूली को पता था कि उसने जिस ताइक्सू योहानेस को मारा उसकी पोजीशन काफी ऊंची होनी चाहिए। साथ ही ऐसा लगता है कि आसपास अभी कोई भी मददगार नहीं है। साथ ही अगर इन्हें योहानेस कहा जा सकता है तो इसे ऐसा होना चाहिए कि ये ताइक्सू के किंग की संतानें हो या लौंडे हो। यहाँ तक कि जोयान को भी अजीब लग रहा होता है। दूसरी तरफ व्हाइट बीस्ट पर खड़ी हुई काफी सारी फिगर जोयान को देख रही होती है और जो यूली को, लेकिन जोयान उन्हें इग्नोर कर दे रहा है और बड़ी क्वांटिटी में ताइक्सू वॉरियर्स का सफाई करना शुरू रखता है। साथ ही जोयान और जो यूली के ताइक्सू आर्मी में शामिल हो जाने के बाद, मतलब पचास हजार लोगों में शामिल हो जाने के बाद, ताइक्सू वॉरियर की जो क्वांटिटी होती है वो तेजी से गिरना शुरू हो गई होती है, जिससे मॉर्टल मॉन्स्टर वर्ल्ड के जो लोग होते हैं उनका प्रेशर अचानक से हल्का हो गया होता है, जो देखकर जू चाओ तुरंत ही कहता है जाओ और उन्हें रोको। और जैसे ही वो अपने हाथ को उठाता है तो अचानक ही सोल चेजिंग स्वॉर्ड उसके सामने अपीयर होती है और जू चाओ के इतना कहते ही जो यान जो देखता है वो उसके द्वारा पहले देखे गए हर एक चीज से एकदम अलग था। आखिरकार ताइक्सू में सभी लोगों ने लगता है इस स्वॉर्ड को रिफाइन किया था जब तक ये अपनी स्ट्रॉन्ग लेवल पर नहीं पहुंच गई। जिसके बाद जू चाओ तुरंत ही कहता लेकिन इस स्पिरिट चेजिंग स्वॉर्ड को मैंने इसके एक्सट्रीम लेवल तक पहुंचाया है, इसीलिए ये जो स्वॉर्ड है एक्सट्रीम लेवल पर पावरफुल है, जिसके अंदर काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग इन एनर्जी है। मुझे लगता है मेरे स्वॉर्ड से मरना तुम लोगों के लिए एक वर्थ इट काम होगा। इसके अलावा मैंने जो तरीका सीखा है ब्रो भी स्वॉर्ड टेक्निक है, जिसे और भी ज्यादा पावरफुल कहा जा सकता है। मुझे लगता है तुम लोग आज बेकार में ही मरने वाले हो, लेकिन अगर तुम इस अटैक को रोक सकते हो तो मुझे लगता है कि तुम लोग मेरा ध्यान अट्रैक्ट करोगे। दूसरे जू चाओ के ऑर्डर के बाद कई लोग जो होते हैं वो एक के बाद एक मैदान में जो यान और जो यूली की तरफ दौड़ पड़े होते हैं और उनके हाथ में एक एक स्पेयर होता है जिसमें वो इमॉर्टल पावर डालने लगते हैं और जो यूली और जो यान की तरफ फेंकने लगते हैं। दूसरी तरफ दूर हवा में एक ब्लैक फिगर भी खड़ी हुई होती है जिसके हाथ में ब्लैक कलर के एरो भी होते हैं जो तेज हवा को हिला रहे होते हैं और जब ये तीर हवा में उड़ गए होते हैं तो ये तुरंत ही अलग होकर दस हजार की क्वांटिटी में अपेयर होते हुए बड़े से एरिया को कवर कर लेते हैं। साथ ही एक स्ट्रॉन्ग फिजिकल बॉडी और फिटनेस वाला पर्सन होता है जिसके माथे पर एक रेड कलर का गाउन होता है। साथ ही अगर आप उसके बॉडी फिगर को ध्यान से आईब्रोज को देखें तो ये जो यान जैसी ही लग रही थी। साथ ही इतने सारे लोगों के बीच में वो इकलौता ऐसा पर्सन था जिसने व्हाइट गॉड आर्मर नहीं पहना था। ऐसा लग रहा था जैसे उसे अपनी फिजिकल बॉडी पर पूरा भरोसा हो। साथ ही अपनी मुट्ठियों को घुमाते हुए जो यूली के ऊपर अटैक कर देता है, क्योंकि उन सभी को लग रहा होता है कि यहाँ पे जो यूली सबसे ज्यादा स्ट्रांग है और वही लीडर होनी चाहिए। दूसरी तरफ जो यूली भी अपने हाथ के डेथ सिकल को खींचते हुए सीधा ही पीछे की तरफ आगे की तरफ आ जाती है। हालांकि वो जब जो यान से बात करती है डैडी की तरह, डैडी कहते हुए, तो वो ऑब्वियसली काफी ज्यादा सॉफ्टनेस से करती है, लेकिन वो जब एनिमीज के साथ ट्रीट करती है बैटल को तो उसकी आंखों में एक अलग ही कोल्ड इंप्रेशन होते हैं, बिल्कुल एक अंडरवर्ल्ड के किंग की तरह। जिसके बाद अचानक ही जो यूली अपने हाथ के डेथ सिकल को घुमाते हुए कहती है रिवर डोमेन ओपन। इन अचानक से आए हुए दुश्मनों को देखकर जो यूली की आवाज फैल जाती है। वो तुरंत ही कहती है मैं प्लूटो अंडरवर्ल्ड की किंग हूँ और रेनकार्नेशन की मैनेजर, गॉड ऑफ रेनकार्नेशन। मैं लाइफ और डेथ को मैनेज करती हूँ। मैं यहाँ होंगमैंग स्टार के हर मरे हुए इंसान को फिर से लड़ने के लिए बुलाना चाहती हूँ। अपने लिए फिर से लड़ो। जो यूली की जैसे ही आवाज फैली हुई होती है, ऐसा लग रहा होता है जैसे यह आवाज होंगमैंग स्टार के गड़े हुए मुर्दों को जगा रही थी और होंगमैंग स्टार इसके अंदर एक लाइवली सीन देखने को मिलता है। ये एक ऐसा सीन था जिसे देखकर ताइक्सू बॉयज की फटकर हाथ में इमॉर्टल मॉन्स्टर एशियन वर्ल्ड के लोगों की आंखें निकलकर बालकनी में आ चुकी होती हैं। कोई भी नहीं सोच रहा था कि ऐसा कैसे हो सकता था। भटकती हुई सोल, जमीन से निकल रही हड्डियों के स्केलेटन, सभी की आंखों में एक ग्रीन लाइट चमक रही होती है। कुर्सी की तरह खोपड़ियां एक एक करके इकट्ठी हो रही होती हैं। सभी डायरेक्ट से अनगिनत घोस्ट अपीयर हो रहे होते हैं और यह पूरी की पूरी एक स्केलेटन और घोस्ट की आर्मी लग रही होती है, जिसकी क्वांटिटी को रिकॉग्नाइज कर पाना इम्पॉसिबल था, ये इतनी ज्यादा बड़ी क्वांटिटी में होते हैं। कंकालों की जो आर्मी होती है ये अपने आप में चौंकाने वाली थी, यहाँ तक कि लाखों के ताइक्सू वॉरियर की आर्मी भी इसके सामने कहने के लायक नहीं थी। दूसरी तरफ जूसान तुरंत जू च-, जू चाओ नाम था ना इसका, हाँ जो कुछ भी नाम है इस चूतिए का, ये तुरंत ही कहता है इतनी सारी इविल स्पिरिट, अगर मैं इन सभी का यूज अपनी स्वॉर्ड को इंचेंट करने और स्ट्रॉन्ग करने के लिए करूं तो शायद मेरी स्वॉर्ड इस सेक्रीफाइस को एक्सेप्ट करने के बाद लेजेंडरी लेवल पर पहुंच जाएगी, जहां मैं किसी भी वॉरियर को एक ही अटैक में मार सकता हूं। जू चाओ के बाद जो यूली और आसपास की सभी अन्यायी आत्मा यानी कि इविल सोल केवल उसकी स्वॉर्ड को निखारने के लिए एकदम रिफाइनमेंट ऑब्जेक्ट थे, जिन्हें देखकर वो खुश हो रहा होता है। लेकिन ऐसा लग रहा था कि बहन के घोड़े ने काले समुंदर के पानी की तरह आने वाली स्केलेटन आर्मी पर ध्यान ही नहीं दिया था, बल्कि वो यहाँ पे अपनी वाइड स्पीड स्वॉर्ड को निकाल जो निकाला हुआ था उसे रिफाइन करना फास्ट कर देता है। दूसरी तरफ जो यूली का सामना करने वाले जो तीन लोग होते हैं, जिसमें एक स्ट्रॉन्ग पहलवान होता है जो अपनी मुट्ठी को लहराते हुए जो यूली को मारता है, लेकिन इससे पहले कि उसकी फिस्ट जो यूली को टच कर पाती, कहानी में आता है ट्विस्ट और आती है पीछे से एक और फिस्ट जो उसकी फिस्ट से जाती है टकरा, और बंदे को महसूस हो जाता है कि उसका बनाया गया है बकरा, क्योंकि भाई उसकी हड्डियों का ढांचा हिल गया होता है, जो यान यहाँ पेयर हो गया होता है ओरिजिन गॉड बॉडी के साथ। और फिजिकल बॉडी की जहां तक बात की जाए तो फिर जो यान की फिजिकल बॉडी के सामने तो कोई भी फिजिकल बॉडी बोल सकती है क्या। जॉन तुरंत ही कहता है कि तुम मेरे सामने अभी भी कुछ नहीं हो बच्चे। तभी वो कहता है मेरी बॉडी में ओरिजिन गॉड ब्लड है, तुम मुझे इतना भी वीक मत समझो, मुझे नहीं लगता तुम मुझे हरा पाओगे। ये बंदा जो होता है वो अलग एटीट्यूड और ईगो में होता है, इसकी अलग ही खिचड़ी पक रही होती है और कॉन्फिडेंस से स्माइल कर रहा होता है। साथ ही जॉन के ऊपर एक बार फिर से अटैक कर देता है और दोनों की फिश एक बार फिर से टकरा चुकी होती है। और इससे पहले कि बेचारा पूरी तरीके से स्माइल कर भी पाता, बेचारा उड़ते हुए पीछे की तरफ जाता है और देखता है कि उसके हाथ का जो मांस है वो फटा हुआ है और चेहरे में एक डर, और तुरंत ही वो लड़खड़ाते हुए पीछे की तरफ जाता है और आईब्रो में नाइन स्टार चमकते हुए देखे जा सकते थे। तभी वो जॉन की तरफ देखते हुए कहता है क्या क्या आप रियल ओरिजिन गॉड हैं? वो लड़खड़ाते हुए खुद को स्टेबल करने के बाद डर से जो यान को देखता है, जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है तुम्हारी आईब्रो पर जो ये स्टार सील है ये नकली है, है ना? जॉन हंसते हुए कह रहा होता है। जो देखकर पीछे की तरफ गया हुआ बंदा उसके इंप्रेशन काफी बदसूरत होते हैं, क्योंकि जॉन के फोरहेड पर चमक रहे नाइन स्टार को देखकर वो चौंक गया होता है। और इसके बाद वो तुरंत ही अपने आर्मर मतलब अपने कलाई को टच करते हुए व्हाइट गॉड आर्मर पहन लेता है, क्योंकि अब उसे समझ में आ गया था उसकी जो फाइट हो रही है वो एक सच्चे वाले पावरफुल बंदे से हो रही है। वो तुरंत ही कहता है ओरिजिन गॉड क्लेन बहुत पहले ही डिस्ट्रॉय हो चुका है, मुझे लगता है कि तुम भी झूठे ही हो। उस आदमी के बोलने के साथ जिसका पहले हाथ टूट गया था, वो व्हाइट गॉड आर्मर पहनने के बाद वो एक बार फिर से जॉन की तरफ दौड़ पड़ता है। आखिरकार उसका मिशन कुछ टाइम के लिए जोयान को लेट करना था और इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि जोयान को वो मार सकता है या नहीं, या जोयान उसे हरा सकता है या नहीं, उसे बस यहाँ पे टाइम निकालना था। जैसे उसकी फिश जोयान की फिश से टकराती है, एक गोल्डन लाइट और फ्लेम अपीयर होती है जिसमें थंडर पावर भी होती है और एक भयानक पावर के साथ वो उसके साथ टकरा जाती है।
दोनों ही फिजिकल बॉडी को कल्टीवेट करने वाले बंदे होते हैं जो लड़ रहे होते हैं। और इस बार की जो टक्कर होती है वो पहले से ज्यादा वाइल्ड थी और इस बात में कोई सस्पेंस नहीं था कि भले ही मजबूत आदमी ने व्हाइट गॉड आर्मर पहन लिया था, लेकिन अभी भी पीछे जाने वाली बॉडी उसी की होती है और उसका जो हाथ होता है वो फिर से फट गया होता है। आखिरकार वो आर्मर तो पहन सकता था, लेकिन जुआन की हाउतियान थंडर से कैसे बच सकता था। दूसरी तरफ जुआन भी पलक झपकते उसके सामने आकर फिर से अपनी फिस्ट के साथ बिना किसी हिचकिचाहट के उसे मारना शुरू कर देता है। उसी टाइम तक जो यूली भी दो लोगों की तरफ दौड़कर उनके ऊपर अटैक करना शुरू कर चुकी होती है और जो यूली के बगल में जो ये इविल सोल्स और स्केलेटन आर्मी होती है वो भी ताइक्सू वॉरियर्स की तरफ बढ़ चुकी थी। जो यूली का जो डेथ सिकल होता है सबसे क्रूअल तरीके से घूम रहा होता है और उससे निकलने वाली जो ब्लैक लाइट होती है ये अपने आप में ही इन लोगों के लिए सबसे बड़ा टॉर्चर था। साथ ही जिन तीनों लोगों ने जो यूली और जॉन के ऊपर अटैक करने के लिए अपने कदम आगे बढ़ाए थे वे बेचारे पीछे हट रहे होते हैं और हालत पतली होती जा रही होती है। यहाँ तक कि बेचारे अगरबत्ती जितने जलने के टाइम तक भी नहीं रुक पाए थे और उन्हें बुरी तरीके से पीट पीट के सुझा दिया गया था। जॉन से लड़ने वाला फिजिकल बॉडी वाला जो बंदा था उसकी बॉडी के ज्यादातर नट बोल्ट जियोयान ने ढीले कर दिए थे और उसने अपनी फाइटिंग पावर को लगभग खो दिया होता है। बंदा लगभग बेहोशी की हालत में होता है, लेकिन यहीं पे राइटर इस एपिसोड को एंड कर देता है। तो अब जब नया एपिसोड आएगा तब हमें पता चलेगा कि कोई इसका पंचर टाइट करता है या इसे ब्लैक एंड व्हाइट करता है। जो कुछ भी होगा देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड पे। तो bye bye three family, good night.